दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा घरेलू उपाय शेयर करने जा रहा हूं जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर में होने वाली कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हो। अगर आपकी हड्डियों में, घुटनों में या फिर जोड़ों में हमेशा दर्द रहता है, मांसपेशियों में अकड़न जकड़न की प्रॉब्लम रहती है, शरीर में कमजोरी आ गई है, स्पर्म काउंट घट रहा है, आंखें कमजोर हो गई है, धुंधलापन दिखाई देता है, रात को ठीक से नींद नहीं आती है, स्ट्रेस रहता है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स को ये जड़ से खत्म कर देगा। जी हाँ, इतना पावरफुल ये रेमेडी है। आइए जानते हैं इस रेमेडी को बनाना कैसे है। दोस्तों, इस उपाय को बनाने के लिए हमें तीन चीजों की जरूरत होगी। तो सबसे पहले हमें क्या लेना है, दूध। और दूध के बारे में आप सभी को पता ही है कि कितना फायदेमंद होता है हमारे लिए। दूध में कई तरह के पोषक तत्व होते हैं। हर उम्र के लोगों के लिए दूध पीना काफी सेहतमंद रहता है। दूध पीने से दोस्तों जरूरी विटामिन और मिनरल्स की पूर्ति होगी, जिससे हड्डियां, बाल, मसल्स, आंखें, स्किन हेल्दी रहेंगे। तो दूध हर किसी को जरूर पीना चाहिए। तो दूध अगर आप नहीं पीते हैं तो एक गिलास दूध रोजाना पीने की आदत डाल दीजिए। तो आपको क्या करना है, एक पैन में 250 ml के आसपास दूध लेना है और गैस पर इसे चढ़ा देना है और इसमें आपको ऐड करना है ये गोंद। दोस्तों, ये जो गोंद है किसी भी किराने के शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। देखिए इस तरह का दिखता है गोंद। आपको किराने की दुकान पर बबूल का गोंद या फिर कीकर का गोंद, दोनों में से कोई सा भी गोंद मिल जाएगा। और ये दोनों ही गोंद औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं और इन्हीं गोंद से लड्डू बनाया जाता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, गोंद को आपको घी में फ्राई कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद जब ये ठंडा हो जाए तो इसे ग्राइंडर की मदद से पीस लीजिए, इसका पाउडर बना लीजिए और पाउडर बनाकर इसे रख लेना है। आप 15 से 20 दिनों का पाउडर एक साथ बनाकर रख सकते हो, ये खराब नहीं होता। तो जिनको बोन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, घुटनों में, कमर में दर्द रहता है या फिर आपकी हड्डियों में दर्द रहता है, तो ऐसे में गोंद आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। अगर आपके घर में कोई ऐसे सदस्य हो जिनको गठिया की प्रॉब्लम हो, अर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो, तो उनको भी ये गोंद दिया जा सकता है। ये हड्डियों के दर्द को खत्म करने के साथ साथ ये वजन घटाने में भी, स्ट्रेस को कम करने में, डाइजेशन को इम्प्रूव करने में, दांतों की प्रॉब्लम, एक्जिमा जैसी प्रॉब्लम को दूर करने में हेल्प करते हैं। दोस्तों, ये गोंद डायबिटीज के लिए भी बहुत ही कमाल का काम करता है। गोंद खाने से आपका शुगर लेवल हमेशा कंट्रोल में रहेगा। इसके अलावा ये गोंद उन पुरुषों के लिए फायदेमंद है जो अंदर की कमजोरी से परेशान हैं। जी हाँ, मैं किस कमजोरी की बात कर रहा हूं आप समझ रहे हो। यह पुरुषों में प्रजनन से संबंधित समस्याओं का इलाज काफी अच्छे से करता है और ये औषधि की तरह काम करता है। अगर आप अंदरूनी कमजोरी से जूझ रहे हो तो गोंद जरूर डाइट में शामिल कीजिएगा। इसके अलावा जिनको भी नर्व से रिलेटेड प्रॉब्लम है, नसों में दर्द होता हो या फिर वेरिकोज वेंस की प्रॉब्लम हो गई हो, उन्हें भी इस रेमेडी को फॉलो करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं लंबी उम्र तक स्वस्थ, ताकतवर और जवान बने रहना, तो इस गोंद को डाइट का हिस्सा बनाइए और खासकर ठंड के मौसम में गोंद जरूर खाया करें। गोंद के लड्डू घर पर बनाकर खाइए। और ये जो रेमेडी बता रहा हूँ, इस रेमेडी का सेवन आप इस बारिश के मौसम में भी कर सकते हो और ठंड के मौसम में भी कर सकते हो। तो गोंद का इस्तेमाल इस दूध में करने से पहले आपको उससे पहले एक इंग्रेडिएंट और इसमें ऐड करना है और वो है खजूर, जिसे इंग्लिश में डेट्स कहते हैं। डेट्स में कई तरह के मिनरल्स, शुगर, कैल्शियम, आयरन और पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें मौजूद प्रोटीन आपके मसल्स को मजबूत रखने में काफी हेल्प करता है। वैसे आपको पता होना चाहिए कि शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए, शरीर में खून की कमी को दूर करने के लिए, बोन से रिलेटेड प्रॉब्लम के इलाज के लिए खजूर बड़े ही कमाल का काम करता है। खजूर शारीरिक कमजोरी को दूर करके आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है और आपका स्टेमिना कई गुना तक बढ़ा देगा। अगर आप दूध और खजूर का रोजाना प्रयोग करते हो तो आपको विटामिन सप्लीमेंट लेने की कोई जरूरत नहीं पड़ती। साथ ही इसमें दोस्तों ग्लूकोज और सुक्रोज होता है, फ्रुक्टोज होता है, जो आपके शरीर में स्फूर्ति बनाए रखते हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले दो खजूर ऐड कर लेना है और गैस को लो फ्लेम पर रखना है और इसको अच्छे से उबलने देना है ताकि खजूर का जो गुडनेस है इस दूध में आ जाए। आपको चार से पाँच मिनट तक अच्छे से बॉयल कर लेना है और उसके बाद गैस बंद कर देना है। जब यह गुनगुना रह जाए तो इसमें आपको फ्राई किया हुआ गोंद एक चम्मच इसमें ऐड कर देना है। आप चाहें तो इसमें स्वाद के लिए मिश्री भी मिला सकते हो। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और रात को सोने से आधे घंटे पहले इसे सिप सिप करके आराम से पी लीजिए। दोस्तों, इसे पीने के बाद कम से कम 10 से 15 मिनट जरूर वॉकिंग कर लें, टहलें, तभी ये अच्छे से डाइजेस्ट हो पाएगा। इसके दो दिन के इस्तेमाल से आप महसूस करेंगे कि आपके शरीर के अंदर की कमजोरी धीरे-धीरे दूर होती जा रही है, शरीर में एनर्जी बढ़ती जा रही है, स्ट्रेस दूर होता जा रहा है। अगर आपको नींद न आने की प्रॉब्लम है तो इस दूध को पीने के बाद आपको बहुत ही अच्छी नींद और गहरी नींद आएगी। जोड़ों में, घुटनों में, कमर में या फिर मांसपेशी में दर्द की प्रॉब्लम जो है वो जड़ से खत्म हो जाएगी। आप रात को अगर सोते हो तो मसल्स में अकड़न जकड़न की प्रॉब्लम होती है, टांगों के पिंडलियों में दर्द होता है कई बार, तो ये दर्द की प्रॉब्लम आपको कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से देखोगे खत्म हो जाएगी। आप खुद को पहले से तंदुरुस्त महसूस करने लगोगे। लेकिन इस रेमेडी को आपको लगातार फॉलो करना होगा और कम से कम 20 दिनों तक इस रेमेडी को जरूर फॉलो करके देखें। अगर आप चाहें तो पूरे ठंड के मौसम में इसे लिया जा सकता है, इसका किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होता। तो दोस्तों, आज के इस video में बस इतना ही। आपने Rudra Home Remediess को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं इस तरह का आपको मिल जाए। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, तो हमारा मोटिवेशन अप होता है। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।